बहुत बहुत स्वागत है आपका। जैसा कि देख पा रहे हैं कि आज हम लेकर आए हैं आपके लिए सारे doctor एक साथ, या जितने भी VOCABS में जितने भी आपके क्या होते हैं एग्जाम में डॉक्टर्स पूछे जाते हैं, और वो सारे doctor आज यहाँ पर क्या हो चुके हैं, एक साथ आ चुके हैं। तो बिल्कुल आपको बिल्कुल डरने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पर सारे doctor क्या हो चुके हैं, सारे doctor भैया एक साथ आ चुके हैं। तो सबसे पहले चलते हैं हम लोग और देखते हैं, सबसे पहले जो doctor है वो गायनिकोलॉजिस्ट है। यहाँ पर क्या है, उसे हम एब्रीविएशन में बोलते हैं, गाइन भी बोलते हैं, गाइनी भी बोलते हैं, बहुत लोग बहुत लोग गाइन बोलते हैं, गाइनी होता है बेसिकली। तो गायनिकोलॉजिस्ट क्या होता है, गायनिकोलॉजिस्ट ये टर्म आपको कहीं पर भी दिख जाए तो समझ लेना हम स्त्री की बात कर रहे हैं। जी वाई एन ई कहीं पर दिखे, अगर ये दिख जाता है तो समझ लेना कि हम किसकी बात कर रहे हैं, स्त्री रोग की बात, स्त्री की बात कर रहे हैं। और गायनिकोलॉजिस्ट जब हो जाता है तो वो आपका क्या हो जाता है, स्त्री रोग विशेषज्ञ हो जाता है, ठीक है। तो गायनिकोलॉजिस्ट क्या होता है, गायनिकोलॉजिस्ट क्या करता है, वो जो फीमेल की रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो डिजीज वगैरह हैं, जो उनकी बीमारी है, उनकी ट्रीटमेंट के लिए जानी जाती है। तो गायनिकोलॉजिस्ट का मतलब क्या हो गया, स्त्री रोग विशेषज्ञ, जो स्त्री की समस्याओं को देखती है वो कहलाती गायनिकोलॉजिस्ट। यहाँ पर जो कोड वर्ड है आप वो क्या याद रखो, जी वाई एन ई, गायनी, गाय जैसी, मतलब गाय जैसी कौन, स्त्री, ठीक है। तो गायनी आपकी क्या हो गई, गायनी हो गई स्त्री रोग विशेषज्ञ, गायनिकोलॉजिस्ट स्त्री रोग विशेषज्ञ हो गई, ठीक है। अब दूसरे पे चलते हैं, दूसरा टर्म है देखिए आपका ऑब्स्टेट्रिशियन। आपका जो दूसरा टर्म है वो कौन सा है, ऑब्स्टेट्रिशियन है। तो ऑब्स्टेट्रिशियन को हमेशा याद रखिए, ये क्या होता है, ये प्रसूत विज्ञानी होती है। ऑब्स्टेट्रिशियन अब आपको बता देते हैं, ओबी के नाम से भी जानी जाती है, ठीक है। ऑब्स्टेट्रिशियन बेसिकली वो होती है जो at the time of pregnancy, pregnancy child birth के समय जो आ, क्या करती है, जो ट्रीटमेंट देती है, जो डीलिंग देती है लेडी के साथ, वो आपकी क्या कहलाती है, वो आपकी कहलाती ऑब्स्टेट्रिशियन, ठीक है। वो आपकी क्या कहलाती है, ऑब्स्टेट्रिशियन कहलाती, जो प्रेगनेंसी और चाइल्ड बर्थ के समय लेडी के साथ ट्रीटमेंट करती है, वो आपकी क्या कहलाती है, ऑब्स्टेट्रिशियन कहलाती है, जिसे हम ओबी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। फिर आती है तीसरी बात। तीसरी बात की अगर मैं बात करूं तो देखिए यहाँ पर आपको पता चल गया गायनिकोलॉजिस्ट स्त्री रोग विशेषज्ञ है। ऑब्स्टेट्रिशियन क्या है, ऑब्स्टेट्रिशियन आपका जो क्या है प्रेगनेंसी और चाइल्ड बर्थ के समय जो क्या करती है, जो ट्रीटमेंट देती है, वो आपकी ऑब्स्टेट्रिशियन कहलाती है। फिर आता है, फिर आपका क्या आता है, फिर आता है आपका ये आ गया आपका कौन सा, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट आ गया। कौन सा आ गया, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट आ गया। एनेस्थीसिया के बारे में आपने सुना होगा, तो एनेस्थीसियोलॉजिस्ट आपका कौन सा होता है, वो ये होता है, आप देखते होंगे जब क्या होता है किसी का ऑपरेशन होने वाला होता है तो क्या होता है, एक क्या आता है, एक एनेस्थीसिया आता है, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं क्या, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट, यानी वो संवेदना हरण विशेषज्ञ होता है। वो क्या करता है, वो भाई एक ऐसा क्या करता है, एक ऐसी दवा देता है जिससे जितने समय ऑपरेशन होता है उतने समय तक उसकी जो संवेदना है वो हर जाती, मतलब संवेदना गायब हो जाती, उनको उतने समय के लिए स्लीप करा देता है, सुला देता है जितने समय उसकी सर्जरी होती है। तो एनेस्थीसियोलॉजिस्ट का मतलब क्या हो गया, संवेदना हरण विशेषज्ञ। एनेस्थीसिया आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यानी तीन टर्म आपको दिए, गायनिकोलॉजिस्ट स्त्री रोग विशेषज्ञ, ऑब्स्टेट्रिशियन का हो गया आपका, आपका हो गया जो डील करता है किससे, जो डील करता है at the time of pregnancy और चाइल्ड बर्थ, वो लेडी वो doctor हो गई जो at the time of pregnancy deal करती है। एनेस्थीसिया क्या हो गया, जब आपका किसी का क्या होने वाला होता है, इलाज होने वाला होता है, किसी का ऑपरेशन होने वाला होता है, तो एक doctor आकर क्या उसे क्या स्लीप करा देते हैं, यानी उसे नींद में डाल देते हैं कि इसको पता ना चले इसका ऑपरेशन, जिसे बोलते हैं एनेस्थीसियोलॉजिस्ट, ठीक है। तीन doctor आपको पता चल गए। अब आते हैं चौथे doctor पर। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका क्या आ गया, पेडियाट्रिशियन। क्या आ गया, पेडियाट्रिशियन। तो पेडियाट्रिशियन ये आपका कहीं पर भी पेडिया मिल जाए तो समझ लेना हम क्या किसकी बात कर रहे हैं, बच्चे की बात कर रहे हैं। और जब बच्चे की बात करते हैं, बाल रोग विशेषज्ञ 18 साल के जो नीचे होते हैं उनका इलाज जो doctor करते हैं, जो बच्चों का इलाज करते हैं, उन्हें हम बोलते हैं पेडियाट्रिशियन। क्या बोलते हैं, पेडियाट्रिशियन। पैडोज से बेसिकली बना है, पैडोज मतलब ये जन्म लेने से संबंधित हो गया, पैदा होने से संबंधित हो गया। तो पेडियाट्रिशियन का मतलब क्या हो गया, बाल रोग विशेषज्ञ। आप देख पा रहे हैं बाल यहाँ पर बना हुआ है। अंडर एटीन जो ट्रीटमेंट कराते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, उन्हें बोलते हैं पेडियाट्रिशियन। यानी चार doctor आपके पास हो गए। पहला हो गया गायनिकोलॉजिस्ट, गायनिकोलॉजिस्ट वो हो गया जो किसके साथ, स्त्री रोग विशेषज्ञ गायनी। फिर आ गया आ, क्या हो गया, ऑब्स्टेट्रिशियन आ गया, ओबी, ओबी आपका क्या हो गया, ओबी आपका हो गया at the time of pregnancy और चाइल्ड बर्थ। फिर आपका क्या आ गया, anaesthesiologist at the time of surgery जो स्लीप में लाता है। और फिर चौथा आ गया पेडियाट्रिशियन, जिसका मतलब क्या हो गया, बाल रोग विशेषज्ञ, यानी जो बच्चों को क्या करता है, बच्चों को इलाज देता है। फिर अब देखो वो पेडिया था, ये पोडिया है, दोनों में याद रखिएगा, पेडिया और पोडिया। पोडिया का मतलब क्या होता है, पोडिया का मतलब होता है आपका पैर। तो जो आपका क्या होता है, पैरों का, पैरों के नीचे यानी यहां तक का जो इलाज करता है, जो विशेषज्ञ होता है, उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं भैया पोडियाट्रिस्ट। एक पेडिया था, पेडिया का मतलब आपका क्या हो गया, पेडिया का मतलब हो गया जो पीछे वाला था। अगर हम पीछे वाले की बात करें तो पीछे वाला आपका क्या था, ये आपका जो गिवन था, भाई जल्दी से आ जाओ, ये जो गिवन था ये पेडियाट्रिशियन था, ये बाल रोग विशेषज्ञ पेडिया है। और वो आपका क्या है, वो आपका पोडिया है। पोडिया का मतलब जो पैरों के नीचे का इलाज करता है, फीट का इलाज करता है, वो आपका क्या कहलाता है, वो आपका कहलाता है पोडियाट्रिशियन। क्या कहलाता है, पो, पोडियोट्रिस्ट कहलाता है, पोडियाट्रिस्ट। पांच मिल गए आपको। पहला देखिए, पहला आपको क्या मिला था, पहला आपको मिला था गायनिकोलॉजिस्ट, फिर आपको ऑब्स्टेट्रिशियन, फिर आपको क्या मिला, एनेस्थेसियोलॉजिस्ट मिला, फिर आपको चौथा क्या मिला, फिर आपको चौथा मिला पेरिया, पेडियाट्रिशियन और फिर पोडियाट्रिस्ट, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, पैरों या एंकल, यहाँ का जो इलाज करता है वो कहलाता है आपका पोडियाट्रिस्ट, ठीक है। पोडिया और पेडिया में याद रखिएगा, पेडिया पैदा होने वाले से याद रखिएगा यानी बच्चे से रिलेटेड है, पोडिया पोडियम से याद रखिएगा यानी ये पैर के नीचे, ठीक है। अब देखिए क्या हो गया, न्यूरोलॉजिस्ट। न्यूरोलॉजिस्ट आप देखते होंगे बहुत सारे लोगों को क्या हो जाती, बहुत सारे लोगों को परेशानी हो जाती, पैरालिसिस अटैक हो जाता है, तो स्नायु विज्ञानी जो कहलाता है वो न्यूरोलॉजिस्ट कहलाता है। ये बेसिकली एनाटॉमी यानी शरीर विज्ञान के साथ काम करता है और डिसऑर्डर ऑफ नर्वस सिस्टम, जो नर्वस सिस्टम है उसका जो डिसऑर्डर होता है उसके साथ काम करता है कौन, न्यूरोलॉजिस्ट, ठीक है। तो न्यूरोलॉजिस्ट आपका कौन सा हो गया, स्नायु विज्ञानी हो गया आपका कौन सा, न्यूरोलॉजिस्ट। न्यूरो से बना है, नर्वस सिस्टम, नर्वस से बना है न्यूरो, ठीक है। तो न्यूरो से याद रखिएगा इसको, न्यूरोलॉजिस्ट, ठीक है। जो नर्वस सिस्टम को डील करता है वो आपका कौन हो गया, वो आपका हो गया न्यूरोलॉजिस्ट। फिर अगले पे चलते, अगले पे बढ़ते और देखते क्या है। साइकाइट्रिस्ट, कभी कभी क्या कुछ लोग पगला जाते, जैसे देख पा रहे होंगे फिगर में बना एकदम पगलाई हुई है लड़की, ठीक है। तो साइकाइट्रिस्ट क्या होता है, वो मेंटल हेल्थ के बारे में डील करता है। कभी कभी लोगों को जॉब नहीं मिलती तो क्या होते हैं, उनको जरूरत होती है, साइकाइट्रिस्ट के पास जाते हैं, पगला जाते हैं एकदम। तो साइकाइट्रिस्ट, ये यहाँ पर क्या है, साइकाइट्रिस्ट का मतलब क्या हो गया, मनोचिकित्सक, यानी ये क्या करता है, ये मेंटल हेल्थ को देखता है, तो वो आपका क्या हो गया, साइकाइट्रिस्ट हो गया, यानी वो मनोचिकित्सक हो गया। तो सबको ये बात क्लियर हो गई, यस वेरी गुड। अगला देखते हैं, अगला है ऑप्थल्मोलॉजिस्ट। ऑप्थल्मोलॉजिस्ट कौन होता है, देखिए बता देते हैं आपको, और ऑकुलिस्ट, ये दोनों लगभग एक ही होते हैं, चाहे आप ऑप्थल्मोलॉजिस्ट बोलो चाहे ऑकुलिस्ट बोलो, ऑप्थल्मोलॉजिस्ट और ऑकुलिस्ट दोनों एक ही होते हैं, जो भाई नेत्र विशेषज्ञ होते हैं, आंख के बारे में जो क्या करते हैं, आंख का जो इलाज करते हैं वो क्या कहलाते हैं। An ophthalmologist is a type of eye doctor who is trained and certified to provide eye care. जो क्या करते हैं, आई केयर प्रोवाइड करते हैं, वो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट हो गए। ये टर्म आपका ऑप्थल कहीं पर मिल जाए, ऑकुलिस्ट कहीं पर मिल जाए, तो समझ लेना हम किसकी बात कर रहे हैं, आई की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो आपकी आंखें तो चेक हो गई, अब आंखें जब चेक करने जाते हो तो आप जाते हो चश्मा की दुकान पर। कहाँ जाते हो? चश्मा की दुकान पर। तो अंदर एक बैठा होता है जो क्या करता है, दुकानदार पूछता है आपसे कि भैया चश्मा चेक तो नहीं करवाओगे, तो कहे हाँ फ्री में हो रहा है तो लाओ चेक ही करा लें। तो जो अंदर चेक करता है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है ऑप्टोमेट्रिस्ट कहलाता है। क्या कहलाता है वो आपका, क्या कहलाता है वो आपका कहलाता है ऑप्टोमेट्रिस्ट। जो आपकी क्या करता है, जो करेक्ट कर चेक करता है विजन को, जो विजन को चेक करे वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है ऑप्टोमेट्रिस्ट, ठीक है। तो ऑप्टोमेट्रिस्ट कौन हो गया, जो आंख की विजन को चेक करता है, चश्मा लगाकर चेक करता है, विचित्र तरीके का चश्मा रहता है उसमें। और ऑप्टिशियन कौन होता है, जो चश्मा की दुकान खोलता है, चश्मा की दुकान पर जो बैठा होता है अंदर से वो भेजते हैं कि इतने इतने का इनको चाहिए, तो वो जो बना कर देता है, लेंस को घिसता है, वो कहलाता है आपका ऑप्टिशियन। बेसिकली चश्मा का दुकान वाला ही ऑप्टिशियन कहलाता है, ठीक है, ठीक है। तो ये आपका हो गया। फिलहाल वो तो क्या बड़ी दुकानें होती तो वो नौकर रख लेते, वही लोग करते हैं काम। यूरोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट, यूरो तो यूरिन, जिनको यूरिन की समस्या हो जाए, मतलब जिनका क्या हो, यूरिन कभी-कभी पास नहीं होता, यूरिनरी सिस्टम का जो ट्रीटमेंट करते वो कहलाते आपके क्या, वो कहलाते हैं यूरोलॉजिस्ट। यानी जो यूरिन की समस्या को देखते हैं वो आपके क्या यूरोलॉजिस्ट हैं। डर्मा, डर्मा याद रखिएगा, डर्मेटोलॉजिस्ट होता है जो स्किन की समस्या को देखता है। किसकी समस्या को देखता है? स्किन की समस्या, त्वचा में कोई प्रॉब्लम आ जाए हम किसके पास भागेंगे? डर्मेटोलॉजिस्ट के पास। स्किन की कोई भी प्रॉब्लम आएगी डर्मेटोलॉजिस्ट। डर्मा याद रखिएगा, डर्मा मतलब डर्मेटोलॉजिस्ट, ठीक है। कॉर्डी, कॉर्डियल आपको याद रखना है। कॉर्डियल का मतलब क्या होता है? कार्डियोलॉजिस्ट का मतलब होता है जो हृदय की बीमारी हो, देखो बना हुआ है, ठीक है। यानी आपका क्या होता है, जो भाई हार्ट की समस्या होती, जो हार्ट की समस्या होती वो किसके पास जाती? वो जाती कार्डियोलॉजिस्ट के पास। तो कार्डियोलॉजिस्ट क्या होता है? हृदय रोग विशेषज्ञ होता है कार्डियोलॉजिस्ट, ठीक है। और एक आपका क्या होता है, लास्ट होता है ऑर्थोपेडिस्ट। ऑर्थोपेडिस्ट, ऑर्थोपेडिस्ट नहीं, ऑर्थोपेडिस्ट, ऑर्थोपेडिस्ट, ऑर्थो याद रखो, ऑर्थो का मतलब होता है हड्डी, तो हड्डी रोग पेडिस्ट आपका विशेषज्ञ हो गया, ठीक है, जो इस पे बहुत ज्यादा काम कर रहा है। तो ऑर्थोपेडिस्ट आपका हो गया हड्डी रोग विशेषज्ञ, जो क्या करते हैं, ब्रोकन बोन और टॉन लिगामेंट, इन सबको डील करता है, वो कहलाता है हड्डी रोग विशेषज्ञ। एक बार सबको देखो फिर से देखेंगे, आर्थो मतलब हड्डी, ठीक है, आर्थो आपका क्या हो गया, ऑर्थो आपका हो गया भाई हड्डी वाला, कौन सा हो गया, हड्डी वाला, ठीक है। कार्डियो आपका हो गया हृदय वाला, मतलब दिल वाला, ठीक है। डर्मेटो स्किन वाला हो गया, यूरो यूरिन वाला हो गया, ऑप्टिशियन, यस ऑप्टिशियन दुकान वाला जो चश्मा बेचता है। ऑप्टोमेट्रिस्ट, ऑप्टोमेट्रिस्ट, ऑप्टोमेट्रिस्ट जो हमारे चश्मे का विजन चेक करता है, जो अंदर बैठा रहता है। ऑप्थोमोलॉजिस्ट जो doctor को हम आंख दिखाते हैं, ठीक है, आंख दिखाते हैं तो कहता है तुम्हारी आंखें कमजोर हो गई, तुम चश्मा लगवा लो। चश्मा की दुकान ऑप्टिशियन है, अंदर जो बैठा है वो आपका क्या है, ऑप्टोमेट्रिस्ट है, ठीक है। फिर साइकाइट्रिस्ट, अगर क्या होता है तैयारी करते करते ज्यादा पढ़ लिए, दिमाग खराब गया, तो साइकाइट्रिस्ट के पास घर वाले ले जाते हैं कि भैया गए थे बैंक पीओ बनने लेकिन कुछ और ही बन गए। न्यूरोलॉजिस्ट क्या होता है, जब आपका नर्वस सिस्टम मतलब सही से काम नहीं करता है तो हम जाते किसके पास, स्नायु विज्ञान के विज्ञानी के पास। पोडियाटिस्ट, पैर के नीचे की समस्या जो है आपकी, पैर की जो समस्या है, फीट की जो समस्या है वो आपकी क्या है, लोअर लिम्स की जो समस्या है वो पोडियाटिस्ट देखता है। पेडियाट्रिशियन, बाल रोग, 18 साल के नीचे जो बच्चों को देखते हैं doctor, वो पेडियाट्रिशियन। पेडिया और पोडिया याद रखिएगा, पेडिया बच्चा, पोडिया फीट। एंथियोलॉजिस्ट आपका क्या हो गया, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट हो गया, संवेदना हरण जो क्या करता है, जो आता है doctor एक किसके पहले सर, जब किसी का ऑपरेशन होने वाला होता है तो क्या करता है, स्लीप में सुला देता है, उसे बोलते हैं क्या, उसे बोलते हैं एनेस्थीसियोलॉजिस्ट, यानी वो क्या करता है, संवेदना हरण विशेषज्ञ। ऑब्स्टेट्रिशियन आपका क्या कहलाता है, वो कहलाता है प्रसूत विज्ञानी।
जो प्रेगनेंसी के समय जो क्या करती, चाइल्ड बर्थ के समय जो doctor डील करती, ट्रीटमेंट देती, वो कहलाती ऑब्स्टेट्रिशियन। और गायनिकोलॉजिस्ट आपकी कौन होती? गायनिकोलॉजिस्ट होती आपकी स्त्री रोग विशेषज्ञ, जो महिलाओं की बीमारी को डील करती, वो क्या कहलाती? गायनिकोलॉजिस्ट। बस अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।